Hey guys welcome back to my channel Kiran vlogs. और आज मेरा ये वाला व्लॉग ना बहुत दिनों बाद आ रहा है। मतलब कि तीन हफ़्ते तो हो गए होंगे मुझे व्लॉग डाले हुए। मैंने व्लॉग नहीं डाला बट लेकिन कुछ दिक्कतें थी इसलिए मैंने नहीं डाला। मुझे प्रॉब्लम हो रही थी कुछ, खुद की तबीयत ख़राब थी और घर में बच्चों की सबकी तबीयत ख़राब हो रखी थी। जैसे कि आपको पता है कि आज भी मेरी आवाज़ बिल्कुल ऐसी हो रही है कि बस क्या बताऊँ बात मतलब खांस खांस के ना ऐसे हो गया, पेट में भी दर्द होने लगा है। इतनी ज़्यादा हालत ख़राब हो रखी थी, कभी फीवर आ रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी किसी को हो रहा है घर में, कभी किसी इस तरीके से ना बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी तो कुछ बिज़ी सा शेड्यूल भी चला तो मैं व्लॉग बिल्कुल मैंने शूट करना ही बंद कर दिया कि मतलब मैं नहीं कर रही अभी, क्योंकि क्या करूँ और क्या ना करूँ मेरी खुद भी समझ नहीं आ रहा था, बहुत हौच पौच सा हो रहा था। तो आज बहुत दिनों के बाद मैंने आज व्लॉग शूट किया है और मैं इसको शाम तक अपलोड करने की पूरी कोशिश करूँगी, वरना तो कल तो अपलोड कर ही दूँगी। तो आज दिन है फ्राइडे और कल है शिवरात्रि और आज फ्राइडे है, एक दिन पहले का दिन। फ़िलहाल मैं नहाई हूँ, धोई हूँ, सब काम कर लिए हैं और देखो मैंने आज पहनी है साड़ी। जब कुछ अपना मन अंदर से ठीक होता है ना, तभी हर एक चीज़ का मन करता है। तो ये सब चीज़ें भी तभी होती हैं। तो और आज मैंने बहुत दिनों बाद साड़ी लगाई है, बहुत दिनों बाद, क्योंकि मैं वैसे तो रेगुलर में लगाती थी पहले तो, पर लेकिन अभी मैंने बहुत दिन बाद लगाई। शादियों में तो लग रही थी, बीच बीच में शादियाँ भी थी बहुत सारी, उनमें तो लग रही थी साड़ियाँ, बट लेकिन वैसे नहीं लग पा रही थी। तो फ़िलहाल मैं दिखा दूँ कि दीदी ने झाड़ू पोछा सब कर लिया, दीदी ने किचन भी साफ़ करने में लगी है वो, अभी कर ही रही है दीदी तो। और बाकी अभी कुछ काम नहीं हुआ, अभी सिर्फ नहा धो के पूजा ही हुई है। तबीयत ख़राब होने की वजह से ना काम भी हो नहीं पाता जल्दी जल्दी, जैसे कोशिश करते हैं। और कपड़े देखो दीदी ने प्रेस करके रखे हुए थे, ये मैंने अभी उठाए नहीं, मुझे टाइम नहीं मिला, कुछ ये भी रखे हैं। तो मुझे आज अभी ना मैं आपको दिखाऊँ, ये पूरा रूम देखो कितना भरा पड़ा है खचाखच। ये हमने कल कपड़े धोए थे और इन्हें उठाने का, मुझे संगाने का, कहने का मतलब बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। और मैं अभी इनमें लगती हूँ, पहले इनमें से छाँटती हूँ प्रेस के और फिर बाकी को प्रेस तय लगा के रखती हूँ। तो वो आपके साथ शेयर करेंगे, बने रहिएगा पूरे ब्लॉग में। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर किए बिना मत जाइएगा। और जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो बने रहिए व्लॉग में।
देखो फ्रेंड्स, ये ढेर सारे जो कपड़े मेरे नाम के रखे हैं ना, इन्हें मेरे अलावा कोई हाथ नहीं लगाता। और ये देखो, मैं इसमें से छांट छांट के जो मेरे नए हैं ना, और आजकल ना सर्दियों के जो कपड़े रहते हैं ना, मैक्सिमम तय लगा के अच्छे से चल जाते हैं। तो मैं ज़्यादातर के तय ही लगा देती हूँ और प्रेस के लिए मैं कम से कम निकालती हूँ, जो बिल्कुल ज़्यादा ही जिनके चल नहीं सकता काम। जैसे जो कॉटन के एक दो सूट पहनती हूँ, क्योंकि मैं गर्म सूट बहुत कम पहनती हूँ, तो इसलिए मैं ठंडे कपड़े ज़्यादा पहनती हूँ ना। तो मुझे जो ठंडे मेरे सूट है ना, हालांकि मेरे और इनकी जो शर्ट पैंट वगैरह रहती है ज़्यादातर कपड़े वही रहते हैं या बच्चों के आने जाने के रहते हैं, वो धुलते हैं तो उन पर प्रेस करनी पड़ती है। और बाकी सारे कपड़े जो मेरे घर में पहनने के सबके हैं, वो सब के मैं तय लगा के आजकल काम चला देती हूँ, क्योंकि आजकल ना काम बहुत ज़्यादा होता है और दिन छोटे से ही हो जाते हैं। हालाँकि दिन में फ़र्क पड़ गया, लेकिन फिर भी दिन छोटे ही होते हैं तो टाइम का पता ही नहीं चलता कि कहाँ चला गया टाइम। दो जने हम मिल के काम करते हैं, तब भी काम का समझ में नहीं आता कहाँ गया। तो ये सिंगल बेड की बेडशीट ये ज़्यादा हमारी आजकल धुलती हैं। हालाँकि ये मेरा ना नया सूट था जिसकी मैं तय लगा रही हूँ रेड सा, और ये ना इतना ख़राब हुआ, मैंने ब्लैक पैंट के साथ या क्या हुआ कि कुछ गीला कपड़ा डाल दिया, जैसे कुछ हो जाता है ना गीले, उससे ना इस, इस पर ब्लैक कलर के स्पॉट वगैरह पड़ गए। तो देखो कुछ सामान मेरी दूसरी अलमारी के लगाने के थे, कुछ मे ये मेरा रूम है तो इसीलिए मेरे जो कपड़े हैं वो सारे मैं यहाँ लगा दूँगी, और यहाँ किसी के कपड़े नहीं हैं, बस यहाँ बच्चों की सॉक्स और अंडर गारमेंट्स हैं मेरी अलमारी के अंदर, और इस टोकरी में मेरे अंडर गारमेंट्स हैं इस बास्केट के अंदर। तो ये देखो, तो ये सारे मैं अपने छांट के अपने अलग कर रही हूँ, बच्चों के अलग कर रही हूँ सारे, जो हैंकीज़ वगैरह ये सब मेरी अलमारी में रहता है, क्योंकि यही वाला बाथरूम यूज़ करते हैं, तो इसी में से ना सबको कंफर्ट रहता है, बस फटाफट से निकाल लिया। तो वैसे बाकी हमारे घर पहनने के कपड़े रहते हैं इस अलमारी में। ये देखो आज मैंने पिल्लो वगैरह के कवर जो है ना वो सारे धुले हैं, जितने भी बेड पे मतलब जितने भी पिल्लो हैं हमारे, तो वो सब तय लगा के अब जाके संगाया, और अभी जाके इस चारपाई को थोड़ा सांस आया होगा, नहीं तो इतने कपड़े लदे हुए थे ना कि बस पूछो मत। ये देखो प्रेस के प्रेस की जगह रख देती हूँ, बाकी सबको संगा ये देखो दीदी कर रही है फ़िलहाल जितने कपड़े हैं इनकी पॉकेट वगैरह चेक, क्योंकि बच्चों की पॉकेट में भी ना पेपर वगैरह वॉश हो जाते हैं, और मैं इकट्ठे करके लेके आ रही हूँ इनके कपड़े जो अंदर बाथरूम वगैरह में जो कपड़े हैं, जो बच्चे नहाए वगैरह, जो फिर थोड़े आने जाने के जो अलग धुलेंगे, हाथ से धुलेंगे ना कुछ कपड़े, तो वो मैं इकट्ठे करके लाई हूँ, और सारे मैं दीदी को छाँट छाँट के चेक करके जो बचे हुए हैं वो मैं दे रही हूँ। दीदी मशीन लगा रखी है दीदी ने बाहर, ये बाकी के बचे हुए कपड़े और दे रही हूँ, क्योंकि मैंने सुबह ही लगा दी थी वो मशीन, तो दीदी ने पहले वाले कपड़े निकाल दिए, दूसरे इकट्ठे करके दे रही हूँ ताकि ये भी धुल जाए। ये देखो इसी टाइप के पूरे छोटे मोटे काम इतने ढेर सारे रहते हैं ना, कुछ कपड़े हाथ से धोने के हैं तो ये वो अलग ले जाएंगी दीदी, और उनको थोड़ी देर डिप करके छोड़ देंगी, फिर इन्हें वॉश करके डाल देंगी।
अब जाके निपटा है मेरा जो बहुत सारा काम था वो अब निपटा है। तो अब हम दीदी लगा रही है मशीन, पानी में भर के आई थी उसमें वो कपड़े डाल के, मैंने उनको समझा दिया अभी बहुत देर तक। तो एक दो कपड़े उसमें हाथ से धुलने वाले वो उनको हाथ से धुल देंगी, पहले डाल देंगी, फिर मशीन में सर्फ वगैरह डाल के वो डाल देंगी। एक ही बार के कपड़े हैं, ज़्यादा कपड़े आज है नहीं। वैसे भी हम वीक में दो या तीन ही बार मशीन लगाते हैं, हाथ वाथ से कुछ नहीं धुलते, जिस दिन कपड़े धुलते हैं उसी दिन हाथ से धोने वाले हाथ से धो देते हैं। तो <clears throat> अभी जाके इतना काम निपटा है, किचन बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गई है, घर फुल टोटल बिल्कुल साफ हो गया, बिल्कुल ऑल टोटल।
और अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखो मेरा, ये मैंने स्वेटर बनाया था, दो साल हो गए इसे बनाए हुए, बट लेकिन दो साल से ये ऐसे रख दिया था, जैसे हो जाता है ना ज़्यादा सामान में कुछ सामान रखे जाते हैं, तो ये मैंने तैयार करके और एक पॉलीथीन में रखा और उस समय रख दिया। और जो इसके साथ ये बटन है ना, <clears throat> देखो ये बटन भी मैं उसी समय लाई थी और ऐसे ही बटन भी इसी के साथ फोल्ड करके रख दिए, क्योंकि जब तक स्वेटर तैयार होता है ना तब तक सर्दियाँ जा चुकी होती हैं, मैक्सिमम चली जाती हैं, तो फिर लास्ट में किसी चीज़ को नया निकालने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं क्या करती हूँ कि फिर उसको नेक्स्ट ईयर एकदम से निकाल लेती हूँ। तो ये मुझे पिछले साल मुझे रखा हुआ मिला ही नहीं कि मैंने इसे पता नहीं कहाँ रख दिया, पॉलीथीन में रख के और कहीं रखा गया। और अब के साल ये मुझे निकला था तो मैंने इसे निकाला, फिर से मैंने बटन लगाए एक दिन, और इसमें मैंने वैसे भी ना काज छोड़ रखे हैं, देखो आपको दिखाऊँ, ये देखो मैं दिखाती हूँ, ये देखो ऐसे वाले काज में छोड़ती छोड़े हैं मैंने, पहला स्वेटर बनाया ऐसे वाला, वरना तो मैं क्या करती हूँ टिच बटन लगाती हूँ या फिर नीचे से हुक लगा देती हूँ और हुक ऐसे करके फंस जाते हैं तो आसान हो जाता है। और इसलिए मैंने इस पर इसमें मैंने हुक छोड़े, काज बनाए थे, जो जैसे उसमें बनाते हैं ना शर्ट में होता है कि बटन अंदर से डालने का होल टाइप का, ऐसा बनाया था। और देखो ये ना मैं आपको इसका पूरा लुक दिखाती हूँ कि कैसा लगता है। ये देखो ये ना साड़ी पर भी इतना अच्छा लग रहा है ना कि मैं मेरे पास वर्ड नहीं मिल रहे हैं इसको बताने के। और इसका ना कलर भी बहुत ही प्रीटी सा कलर है, बहुत ही सुंदर है। और मतलब आपने देखा होगा कि मैं पता नहीं देखा या नहीं देखा, इस साल मेरे बहुत कम स्वेटर निकले हैं। तो मैं ज़्यादातर स्वेटर मतलब बहुत बनाती हूँ और पहनती कम हूँ और बनाती जाता हूँ, ऐसा है मेरे साथ। मैं दिखाऊंगी एक व्लॉग में मेरे अपने ही बनाए हुए जितने भी मैक्सिमम मेरे हाथ से बनाए हुए स्वेटर होंगे ना वो मैं आपको सारे दिखाऊंगी। बट लेकिन ये उन स्वेटरों में ना सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे ये वाला स्वेटर लगता है। जितने भी मैंने आज तक स्वेटर बनाए उसमें ये सबसे प्यारा स्वेटर लगता है मुझे। हाँ मैं इस पे ना मेरा एक आ, सपना था कह लो <laughs> कि मैंने सोचा था, बट लेकिन होता है ना क्रेज क्रेज में कुछ भी चीज़ जो सोचते हैं ना वो नहीं होती और कुछ भी जाता है। इसका जो गला बना है वो भी बहुत सुंदर, उसमें ना हल्के से रिंकल्स आ रहे हैं जो आपको हल्का हल्का कैमरे में दिख रहे होंगे। और यहाँ भी देखो, तो मैंने इसका बिल्कुल डिफरेंट बनाया था, तो ये मुझे बहुत ही पसंद आ रहा था। ये गला मैंने किससे बनवाया था, मतलब मम्मी ने सीखा और मम्मी ने उनसे सीख के तब मम्मी ने बनाया ये, क्योंकि मुझे भी नहीं आ रहा था बनाना। तो पर ये बहुत सुंदर बना, सीख के भी किसी से मम्मी ने बनाया, क्योंकि मैं नहीं पकड़ पा रही थी उस चीज़ को, तो मम्मी ने बनाया ये। और क्या बोलते हैं, देखो इसका ना ये बहुत सुंदर है, मतलब इसमें मैंने दो लाइन ना डिज़ाइन की डाली हुई है। और ये आपको जो बुनाई है ना, ये आपको बहुत बहुत मतलब यूट्यूब पे आप देखोगे ना, सर्च करोगे तो एकदम मिल जाएगी। पता नहीं मेरे फ़ोन में ऐसे दिख पा रही है कि नहीं, लाइट वाइट में कुछ कम ज़्यादा दिखती है ना, देखो ऐसे। तो ये पता है हुआ क्या है, इसका था मुझे कि मैं इसमें दो लाइनों में ना बटन वो लगाऊंगी, बीट्स होते हैं ना छोटे छोटे मोती होते हैं, तो वो लगाऊंगी और तब इसका बहुत ही अच्छा सा क्रेज आ जाएगा। हालांकि मैं बाद में इसका सोच रही थी कि स्लीव बनाऊं तो फुल स्लीव बन जाएगा, बट फिर मैंने सोचा कि यार चलो फुल स्लीव तो बहुत सारे हैं मेरे पास, और मैंने कहा विदाउट स्लीव हाफ़ भी एक होना चाहिए। तो ये मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया हाफ़ और मुझे सच में बहुत अच्छा लगता है। जब भी मैं इसे पहनती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। मैं आपको एक दूसरा स्वेटर दिखाती हूँ, देखो। तो मैं आपको दिखाती हूँ, देखो मैंने ना अपनी भाभी के लिए स्वेटर बनाया है और उसका कलर देखो मैंने ये रखा। आ, क्या कहूँ इसे, हल्का सा ब्लू, स्काई ब्लू सा कलर है ये, थोड़ा सा डार्क आ रहा है और बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर, मतलब ये लगा लो आप। और ये मैंने पिछले से पिछले साल शुरू किया था और हाँ और मैंने पिछले बार इसको उठाया नहीं बिल्कुल भी। पिछले साल मैंने इसको निकाला ही नहीं, अंदर ही पैक रहा, मैंने कोई स्वेटर नहीं बनाया पिछले साल और ये रखा रहा। हालाँकि ये पूरा तैयार ही था, मैंने मतलब पूरे पूरे बना रखे थे, ये यहाँ तक बना दिया था, ये यहाँ तक बना दिया था, बाजू में भी एक बाजू रह रखी थी सिर्फ़, एक बाजू को मैंने इतना बनाया हुआ था, मतलब इतना बनाया हुआ था और उसके ऊपर एक बननी थी और एक मेरी पूरी बनी हुई थी। तो मतलब इतने में जब होता क्या है ना, जब लास्ट आ जाती है ना विंटर्स की और कोई चीज़ रह जाए तो फिर बस वो रह ही जाती है, या तो उसे कंप्लीट कर दो अपना मन पूरा बना के, वरना तो क्या होता है ना वो फिर रह जाती है। और फिर मैंने पिछले साल बिल्कुल ही नहीं निकाला, तो मेरे साथ इसके साथ एक ट्रेजिडी हुई कि मैंने जो इसमें बुनाई डाली ना, वो मैं डालती हूँ फ़ोन से देख के मैं डाल लेती हूँ, तो हुआ क्या कि मैं वो बुनाई भूल गई। मेरे साथ इतनी बड़ी ट्रेजिडी हुई कि मैं बुनाई भूल गई। देखो मैं यहाँ से दिखाती हूँ आपको, ये देखो ये है, और इसकी मैं बुनाई भूल गई डालने के बाद। और फिर क्या हुआ कि आई नहीं आई नहीं, जो मेरी छोटी स्लीव थी ना वो मैंने उधेड़ उधेड़ के उधेड़ उधेड़ के सीखने की कोशिश की, नहीं आई। फिर मैंने आ, किसी की हेल्प ली, उन्होंने मुझे उधेड़ के, किसी किसी को आता है देखो पकड़ना भी, तो उन्होंने पकड़ ली वो कि कैसे बनाई हुई है। तो मैंने कई जनों से पूछा, बट लेकिन एक ही <laughs> जना उसमें सक्सेस हो पाया, तो इसलिए उसने पकड़ी, फिर उसने मुझे दोबारा बताई, तब फिर मैंने इसको पूरा रेडी किया। मैंने कहा यार अब तो पकड़ में आ गई, फिर पता नहीं देखो कोई पकड़ पाता है कि नहीं। तो फिर मेरे लिए पता है कितना डिफिकल्ट हो रहा था कि मतलब मैं फिर क्या करती, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था इसका, इसका मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा था। फिर तो मेरे पास एक ही ऑप्शन था कि मैं इसको उधेड़ना था या तो दोबारा बनाना था, क्योंकि जो ये चीज़ें भी थी ना ये भी एक्स्ट्रा बन गई थी, तो इनको फिर उधेड़ना, फिर लास्ट में फिनिशिंग करना तो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, मतलब कुछ भी चीज़ें। बट वो पकड़ ली ना तो मुझे बहुत खुशी हुई, मैंने कहा हाय बड़ा सुकून मिला मेरे दिल को। तो देखो मैं ना अभी पहले फिलहाल आपको इसको दिखाती हूँ, फिर बताऊँगी आगे इसके बारे में ना। देखो ये मैंने इसके साथ ऐसी बुनाई मैंने इसमें डाली हुई है, देखो पहले तो आप देखो ये ऐसी बुनाई मैंने इसमें डाली है। और मैंने ना पॉकेट वाला नहीं बनाया, पर पॉकेट वाले क्या होते हैं ना, मेरे पास है पॉकेट वाले पहले, वो क्या होता है फोन वोन रख रख के ना लटक सी जाते हैं, तो उनकी जो शेप होती है ना वो स्वेटर अच्छे नहीं लगते हैं। अब या तो मुझे नहीं अच्छे लगते, आप कुछ भी कह लो आप। ये है देखो, वैसे मैं सोच रही थी कि इसमें ना जिप लगा दूँ आगे, बट मैं सोच रही हूँ कि जिप लगाने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि सेम कलर जिप जल्दी से मिलेगी नहीं। और मैं इसमें बटन लगाऊँगी और फिर यहाँ पे मैं क्या करूँगी, दो तीन बटन लगाऊँगी। आजकल ट्रेंड में है ना कि दो तीन बटन लगा दो, फिर नीचे से खुला रहने दो।
तो कुछ ऐसा है और ये देखो, पूरा दूर से ऐसा है। और मैंने ना इसकी स्लीव में सिर्फ़, जैसे यहाँ पे तो पूरा डाला हुआ है ना तो यहाँ स्लीव में मैंने सिर्फ़ एक ऐसे दो लाइन डाली हुई है डिज़ाइन की। और उसमें ना मैंने देखो छोटे छोटे बीड्स लगा दिए। तो ऐसे ही मैं इसमें भी सोच रही थी अपने कि मैं इसमें बीड्स लगाऊँगी, बट वो मेरा रह गया। हालाँकि अब भी लगा सकती हूँ, नया ही है मैंने, अभी एक दो बार ही पहना है इसको, ज़्यादा नहीं पहना। तो ये मुझे अच्छा लगता है अपने थोड़ा कहीं आने जाने में, जैसे अब सर्दियाँ जा रही है ना तो तब अच्छा लगता है ये, जैसे सूट के ऊपर पहन लो, साड़ी के ऊपर भी पहन लो, जैसे मैंने अभी कैरी किया है तो बहुत अच्छा लगता है ये। तो कुछ इस टाइप का है। और अभी मैं अपनी भाभी के स्वेटर में ना थोड़ा सा यहाँ से लेके ऊपर तक थोड़ा सा इसमें बीड्स लगाऊँगी जगह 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 तो आज ये वाला काम मुझे कंप्लीट करना है। तो मैं इसका फाइनल लुक भी आपको दिखाऊँगी कि इसमें बीड्स लगा के ये कैसा लग रहा है। तो ये बहुत सुंदर लगने वाला है। मैं ज़्यादा नहीं लगाऊँगी, बस इससे ऊपर ऊपर लगाऊँगी। और वो भी थोड़े से लगाऊँगी कहीं कहीं पे, कहीं कहीं पे, ताकि ये ये चीज़ अलग ना लगे और वो चीज़ अलग ना लगे, इसलिए थोड़ा मैचिंग सा हो जाएगा। और अभी मैं आपको इसको ना पहन के दिखाती हूँ कि ये कैसा लग रहा है। ये देखो। ये ना, और फिर ये बैक से ना देखो मैंने ऐसे प्लेन नहीं छोड़ रखा है। बैक से भी मैंने इसमें छोटी सी ऐसी उल्टा पुल्टी वाली जो है बुनाई डाल के इसका बैक बना रखा है। हालाँकि इसका जो नेक है ना, वो मम्मी ने बनाया है, वो मैंने नहीं बनाया। और मतलब ये है कि कंप्लीट लास्ट में मम्मी कर देती है, क्योंकि हम कुछ और, मैं कुछ और करने लग जाती हूँ, इसलिए मम्मी कर देती है। मैंने अब तक के कंप्लीट जो है ना स्वेटर, वो मैंने दो तीन ही बनाए हैं, बस जो मैंने खुद ही कंप्लीट किए हैं। वरना तो लास्ट में कंप्लीट करने के लिए ना, जैसे नेक को बनाने के लिए मैं मम्मी को दे देती हूँ। <clears throat> मैंने कहा अब अगर वो कुछ करती हैं तो तब तो ये है कि चलो पूछ पाछ के उनसे फिर हम ही कम कर लेते हैं, पर लेकिन जब वो नहीं करती तो वो कह देती हैं कि लो मैं कर दूँगी, तो इसलिए वो कर देती है। और देखो इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आई है, बहुत ही अच्छी। ये पहन के ना इतना अच्छा लग रहा ना, बहुत ही प्यारा, बहुत ही। देखो ये साड़ी के ऊपर, सूट के ऊपर, सबके ऊपर बहुत अच्छा लगेगा। और मैं तो देखो बटन बहुत कम बंद करती हूँ, मैं बटन बंद नहीं करती हूँ। बटन बंद करने से क्या होता है, स्वेटर खराब हो जाती है। तो मुझे तो ऐसी ही अच्छी लगती है सूट पे भी और स्वेटर पे भी, मतलब सॉरी साड़ी पे भी। और यहाँ पे से बस ये कि बटन जो होते हैं ना, फैंसी बटन लगे होने चाहिए। तो मैं सोच रही हूँ उसमें तीन चार बटन यहाँ तक लगाऊँगी फैंसी, और उसी में ही एक दो हुक लगा दूँगी। कभी भाभी को जरूरत पड़ी तो लगा लेंगी, वरना तो रहने देंगी, क्योंकि खुला ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब इस पे यहाँ पे बीड्स लग जाएँगे ना तो बहुत ही सुंदर लगेगा ये। तो मैं सोच रही हूँ कि आज इसे कंप्लीट कर लेती हूँ और <clears throat> फिर आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी शाम तक, क्योंकि अभी तो मुझे काम भी तो बहुत सारे होते हैं घर के, इतने सारे काम होते हैं, मुझे खाना भी तैयार करना है, रेडी करना है। फिलहाल अपना ही पहन लेती हूँ, क्योंकि जब इस पे लगाऊंगी ना तो सोच रही हूँ कि अपने इस पे भी लगा ही लेती हूँ। आज अगर बैठ के कंप्लीट करना है तो करना ही है, है ना। जब हम किसी चीज को ठान लेते हैं ना तभी वो चीज होती है, वरना तो हम रोज उसे कल पे कल पे कल पे टाल देंगे ना तो वो बस होती नहीं है। <clears throat> और मैं एक और दिखाती हूँ आपको, कि मैंने अपना एक नया स्वेटर शुरू किया हुआ है और इसमें भी मैंने बहुत सुंदर बुनाई डाली है, बहुत सुंदर मतलब आपको ये ना फ़ोन पे ऐसे मिल जाएगी, देखो ऐसे थोड़ा सा जिग जैक वाली है, देखो ये यहाँ पे जिग जैक है इसके, ये हाँ ऐसे करके दिखाती हूँ, देखो जिग जैक है और एक फंदा थोड़ा सा उठा हुआ है, अलट पलट करके बनना है, तो उसके थ्रेड का थोड़ा सा फ़र्क है। तो वाइट में ना बिल्कुल दिखाई नहीं देता, देखो कैमरे में ऐसे दिखाऊँगी ना दिखती नहीं है आपको, हल्का सा झलक दिख रही होगी ऐसे, देखो। तो ये मैं बॉर्डर बना रही हूँ और ऊपर मैं बिल्कुल सिंपल बनाऊँगी और मैं इसको बंद स्वेटर बना रही हूँ और मैं इसे बना रही हूँ जैसे ब्लाउज टाइप का नहीं होता है, इसको मैं हाई नेक बनाऊँगी थोड़ा और ब्लाउज टाइप का बनाऊँगी ताकि जो विंटर्स में ना किसी भी साड़ी पे मैं इसको पहन सकूँ। ये वाइट कलर का रहेगा और मैं सोच रही हूँ बाद में एक ब्लैक कलर का बनाऊंगी। तो मैंने इसे स्टार्ट तो कर दिया है, अब बाद में मैं इसकी बुनाई ना भूल जाऊँ इसलिए मैंने इसको सोच रखा है कि इसे कंप्लीट करना ही करना है। फिलहाल तो मैं ये सोच रही हूँ कि इसका ना बॉर्डर बना के मेरी देवरानी के बच्चे के पेपर ख़त्म होने वाले हैं, जब उसके पेपर ख़त्म हो जाएंगे ना तो मैं सोच रही हूँ कि ये उसको दे दूँगी और इसका दूसरा बॉर्डर बना के तैयार कर लेती हूँ, वो मैं मम्मी को दूँगी और मैं या तो फिर मम्मी को बाजू दूँगी और इस पिछ, पिछले वाला पल्ला रिंकी से बनवा लूँगी और आगे वाला मैं बनाऊंगी और बाजू मम्मी बना देगी। एक आके वहाँ से मम्मी अभी जा रखी है घूमने और भोपाल की तरफ जा रखे हैं, वो मैं ज़्यादा तो नहीं डिटेल में पता मुझे, हाँ <clears throat> मुझे क्योंकि मैं भूल जाती हूँ, बताते तो बहुत सारा है वो, तो क्या बताऊँ, बहुत सारी डिटेल है उसमें भी ना, तो इसीलिए तो मम्मी आके मेरा स्वेटर बनाएगी और रिंकी से भी बुनवाऊंगी। हालांकि रिंकी का हाथ बहुत टाइट चलता है पर लेकिन देखते हैं, कोशिश करेंगे भाई उसको भी बोलने की। अगर मैंने बुनवा लिया सबसे तो ये अभी बुन जाएगा, और वरना तो क्या होगा ना, ये मेरा अकेले जने बोर हो जाते हैं और फिर ज़्यादा टाइम तक मैं इसे उठा नहीं पाऊंगी। आगे आने वाले टाइम में ना अब गर्मियाँ जल्दी आ गई है तो गर्मी आ जाएगी ना, फिर बोरियत आ जाती है बुनने में और फिर ये रखा जाएगा और रखा जाएगा फिर बुनाई भूल जाऊँगी, जैसे इस स्वेटर के साथ हुआ। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि जब मैंने स्टार्ट किया था तो उसे कंप्लीट करके ही दम लूँगी, चाहे जो मर्जी हो जाए, ठीक है। तो देखते हैं ये कहाँ तक आपको दिखा पाऊंगी। मेरे व्लॉग्स में आपको देखने के लिए मिलेगा जब मैं इसे बुनने के लिए बैठूंगी, थोड़ा थोड़ा सा क्लिप ऐड करती रहूँगी ना, तो आपको पता चलता रहेगा कब मेरा स्वेटर तैयार होता है। क्योंकि मेरे स्वेटर को बनने में एकदम थोड़ी बन जाएगा, बहुत स्लो मोशन का काम है ये। मैं सीज़न में एक या दूसरा स्वेटर आधा और एक स्वेटर पूरा, मैं इतना ही बना पाती हूँ, वो भी बहुत लगन से अगर बुनती हूँ तो, क्योंकि और भी बहुत सारे काम रहते हैं साथ में तो नहीं हो पाता।
देखिए मैं बैठ गई हूँ अभी इनमें बीड्स वगैरह लगाने के लिए। तो मैं ना बीड्स ऐसे नहीं मिलते कि मोती मिल जाए, वो ना एक लेस टाइप की आती है और लेस में से काट के मुझे लगाने पड़ते हैं। तो पहले मैंने देखो काट के साइड कर लिए काफ़ी सारे, तो उनमें धागे वागे भी रह जाते हैं तो उनको भी साफ़ करके रख लिया। और मुझे दो कलर में लगानी है। देखो मेरा स्वेटर है थोड़ा सा पिंक शेड का जो मैंने पहना है तो उसके लिए मैंने पिंक वाली रील ले रखी है और जो ये वाला स्वेटर है इसका कलर थोड़ा सा फिरोज़ी है आ, मतलब थोड़ा सा ब्लू है तो स्काई ब्लू कलर की मैंने रील ले रखी है। तो मतलब सेम थ्रेड से लगाएँगे ना तो ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। और अगर हम अलग से लगा देंगे तो लग तो जाएँगे, हालाँकि सोचते हैं सब कि दिखेगा नहीं, बट दिखता है और वो बहुत अजीब से लगते हैं फिर बाद में। तो देखो कहीं कहीं पे मैंने ना मिक्स एंड मैच करके लगाए हैं, जैसे कहीं पे मैंने तीन का फ्लावर टाइप के बना दिए, तीन मोती लगा के। कहीं कहीं पे जहाँ पे मैंने बुनाई डाल रखी है ना डॉट डॉट वाली, तो इस बुनाइयों के ऊपर ही लगाए, तो कहीं कहीं पे सिंगल लगाए हैं। तो ये ना मिक्स एंड मैच करके अच्छे लगते हैं। और देखो बेटे ने पिलाया मुझे पानी, क्योंकि मुझे लग रही थी यहाँ बैठे बैठे पानी की प्यास। तो देखो उतना ही मैं काटती जा रही हूँ और उतना ही लगाती जा रही हूँ, क्योंकि फिर बाद में ना रखने में बड़ी दिक्कत होती है मोतियों को ना, और ये बहुत छोटे हैं तो इधर उधर हो जाते हैं। ये भी एक बहुत ज़्यादा बारीक काम है, मतलब कहने का, हम मैं चाहती तो इसको ऐसे ही छोड़ देती, लेकिन बट मेरा एक अपना मन था कि जब कुछ भी काम करो तो वो बहुत अच्छे से करो, वरना तो करो ही मत। तो मेरा मन था, मैंने कहा चलो मैं अपने स्वेटर में लगाऊँगी, तो भाभी के स्वेटर में भी लगा के ही देती हूँ, क्योंकि वो तो इसमें बाद में फिर बटन भी नहीं लगा पाएँगे। अभी मैं जो लगा के दे दूँगी वो लग जाएगा इसमें, इसीलिए मैं अभी दे नहीं रही हूँ उनको, क्योंकि ना मैं सोच रही हूँ कि पूरा आगे के भी पूरे बटन लगा के दूँगी जितने मुझे लगाने हैं, वरना तो क्या होगा कि मैं पहुँचा तो दूँगी, पहनेंगी तो अगले ही साल, अब सर्दी तो चली गई है, इतनी ज़्यादा नहीं रहेगी कि हाथ के बुने हुए स्वेटर चाहिए। तो मैंने कहा तैयार करके तभी दूँगी। तो देखो ब्लू वाले में तो लग गए, मैं इसका फाइनल लुक आपको आगे दिखाऊँगी। और मैंने जितने लेस में थे ना मोती, देखो ये देखो थ्रेड निकलते हैं ना इसमें से, तो ऐसे हाथ से रगड़ के थ्रेड साइड हो जाते हैं और मोती साइड हो जाते हैं। तो देखो अब मैं सोच रही हूँ जब बैठी हूँ लगाने के लिए तो अपने स्वेटर में भी लगा लेती हूँ। अब मेरे स्वेटर में ना लगाने में थोड़ा सा इजी हो रहा है, इसलिए हो रहा है क्योंकि उसमें पूरी नीचे से लेकर ऊपर तक की ना सिर्फ लाइन है, तो मुझे धागे में ना बार बार गीठ नहीं लगानी पड़ रही। और जो ये ब्लू वाला स्वेटर था इसमें ना मुझे जगह जगह मुझे गांठ लगानी पड़ी, क्योंकि अलग अलग जगह लगाया है ना मैंने मोती, और इसमें तो लाइन से लगाया तो मैंने थ्रेड को कट नहीं किया, बस एक के बाद एक के बाद एक अंदर ही अंदर उसमें लगाते जा रही हूँ। देखो मुझे पलटना भी नहीं पड़ रहा, तो इसमें जल्दी लग गए थे मेरे फटाफट। पर लगाने के बाद ना फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर लग रहे थे। हालांकि मैंने इतने स्वेटर बनाए, मैंने सब में नहीं लगाए, मैंने पहली बार लगाए, मैं आज तक कभी नहीं लगाए। मैं सोचती रही हर बार, पर मैंने लगाए नहीं। और लगाने के बाद ना इतने सुंदर लग रहे, जैसे मार्केट से लाते हैं ना तो उनमें थोड़ा सा काम होया रहता है, बीड्स वगैरह कुछ लगा के रखते हैं तो उससे लुक अच्छा आ जाता है। मतलब कोई चीज़ सिंपल भी थोड़ी सी अच्छी बन जाती है, तो बिल्कुल उसी तरीके का हाल है। ये भी बहुत सुंदर लग रहा बनने के बाद। मैं आपको आगे वीडियो में इसके पूरा लुक इसका शेयर करूँगी कि ये बनने के बाद कैसा लग रहा। अभी फ़िलहाल आपको दिखाती हूँ, देखो आगे मैंने काफ़ी लगा दिए हैं और लगाने के बाद इसका कैसा लुक आया अभी दिखाती हूँ। लास्ट तक लगाए मैंने बिल्कुल, ये देखो।
हे गाइस देखो मैंने ना आज दिन में जो मैंने बोला था वो मैंने देखो कंप्लीट कर लिया है पूरा। मैं आपको थोड़ा सा दूर से दिखाती हूँ, देखो। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लग रहा है मेरा स्वेटर। ये देखो, स्वेटर क्या है, मैंने जैकेट टाइप की बनाई हुई है, बहुत ही प्रीटी लग रही है, मुझे बहुत अच्छी लग रही है अपने आप में। ये देखो, कितना सुंदर इसका लुक आया हुआ है ना, बहुत ही सुंदर। और मैं बटन तो देखो मैं लगाती नहीं हूँ तो इसलिए मुझे खुली अच्छी लगती है, बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे फिट करके और जैसे लगाते हैं ना बहुत से लोग ऐसे पहनते हैं, वो मुझे ज़्यादा कपड़े में वैसे भी नहीं पहनती हूँ देखो। और अब मैं दिखाती हूँ आपको अपनी भाभी वाला स्वेटर, पहले मैं दिखा देती हूँ फिर पहन के दिखाऊँगी। ये देखो, ये बाजू में तो मैंने लगाया था और मैंने ऊपर भी इसमें देखो ये इस तरीके से लगा दिया, ऊपर ऊपर बस इतने में। और ये, और अब मैं इसको पहन के दिखाती हूँ कि ये कैसा लगेगा। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये कैसा तैयार हुआ है। अभी मैंने इसमें बटन नहीं लगाया, मुझे टाइम ही नहीं लगा और मुझे मेरे पास बटन थे भी नहीं, तो देखो बटन तो मुझे लाने पड़ेंगे। फ़िलहाल तो ये मैंने इतना कंप्लीट कर दिया, तो ये मैं आपके साथ देखो शेयर कर रही हूँ कि <clears throat> कैसा तैयार हुआ है। ये देखो, क्योंकि ना मम्मी बोल रही थी कि मेरे पास बटन रखे हैं, तो अभी मम्मी तो जा रही है कहीं घूमने, तो मैं सोच रही हूँ कि देखो इसको इतना इसमें बड़े बड़े से अगर मैं पास पास में भी जैसे लगाऊंगी तो जैसे एक बटन यहाँ और एक इसका पास में यहाँ और एक इसका पास में यहाँ, बस इतने में इसमें तीन बटन लगाऊंगी बस। और बाकी मुझे तो तीन भी अच्छे नहीं लगते लगे हुए, मुझे तो ऐसे खुले ही अच्छे लगते हैं, बस इतना रख लो। कहीं साड़ी नहीं भाग रही, कहीं सूट नहीं भाग रहा, कुछ नहीं होता, बट मुझे बहुत सुंदर लग रहा है। क्या रेडीमेड होंगे, मतलब इसके सामने मुझे खुद को ऐसा लग रहा है कि रेडीमेड स्वेटर भी फेल है। <laughs> तो मुझे खुद को ऐसा लग रहा है इसमें। देखो आप देखो, टन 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 टारा। देखो मुझे, और इसका पीछे का लुक दिखाती हूँ, देखो ऐसा है। इसमें भी ना हल्की सी जो मैंने उल्टा सीधा करके बुनाई डाल रखी है ना, तो देखो उसका लुक भी बहुत सुंदर आ रहा है। और इसकी फिटिंग विटिंग सब बहुत ही बढ़िया, मतलब इतनी बढ़िया लग रही है ना कि इसके सामने मुझे रेडीमेड स्वेटर बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, इसीलिए <clears throat> मैं रेडीमेड कम ही पहनती थी। मैं अभी मैंने एक दो स्वेटर लिए हैं सिर्फ रेडीमेड, वरना मैं रेडीमेड बिल्कुल भी नहीं पहनती थी। मैं तो शुरू से ही हाथ के बने हुए पहनती हूँ। हाथ के बने हुए होता है क्या है ना कि हमारा वो कभी ख़राब ही नहीं होते जल्दी से, तो वो हमेशा के हाँ लिए ना नए के नए ही रह जाते हैं। तो मैं एक दिन आपके साथ शेयर करूँगी, मतलब नेक्स्ट व्लॉग उसी का डालूँगी कि मैंने कितने सारे स्वेटर अपने आप बना रखे हैं। आ, मैं दिखाऊंगी आपके साथ शेयर करूँगी। कुछ तो मैंने इस बार निकाले ही नहीं है विंटर्स के स्वेटर। तो आपको व्लॉग कैसा लगा आज का, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्वेटर्स कैसे लगे दोनों तैयार होके। ये वाला भी देखो जो मैंने आपके साथ शेयर किया, ये वाला स्वेटर भी कैसा लगा आपको, और जो ये मैंने अपनी भाभी का बनाया ये कैसा लगा, ये मुझे कमेंट करके आप बता देना। ये देखो, ठीक है। और आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर किए बिना मत जाइएगा, ठीक है। तो मिलेंगे आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।